हलो दोस्तों मैं अनिल सैनी स्वागत है आपका एक बार मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जिसमें मैं आज आपको बताऊंगा कि हाइड्रोलिक जैक कि साहिता से स्लैप को कैसे उठाया जाता है और कुछ उसके मैं वीडियो एक वीडियो बनाया मैंने उसी का कि उसको कि जो हम साइट पर कैसे यूज करते हैं उठाते कैसे हैं स्लैप को और हमें उठाने की जरुत क्यों पड़ती है तो दोस्तों आई ये देखते हैं कि अब आप कि सबसे पहले हम इस देखते हैं कि इसले उठाते हैं जिससे कि जैसे हमारी रोड कंस्ट्रक्शन होती है रोड कंस्ट्रक्शन के टाइम पर तो रोड जब हमारी प्लेंथ लेवल से उपर आ बैक्त उप्लेंथ लेवल वाध्र्यव य्था जाता है तो हमें क्या होता है कि मंदर इंधर घुषने के लिए नीचन की तरफ तरना परता है कि हमें ऐसा थोड़ा ओड लगता है इसले हमारा जो मकान ख़िल लेवल estava ऊपर हम नहां चीए तो इसे क्या होती है Slab की जो Height होती है Road के लेवल के अकॉड़ीग वह थोड़ी सी कम हो जाती है तो हम क्या कहते है Slab को उपर उठाते है Jack के साथ तो देखे Jack कौन सा यूज की जाता है अब जो इसको जब स्लैब को उठा ले जाता है तो इसके नीचे पोस्ट लगा दी जाते हैं जिससे कि यह स्लैब जो है उपर टेकी रहे और नीचे जो भी हमें construction extra बढ़ाना होता है तो हम उस construction को बढ़ा देते हैं जैसे हमें ब्रिक नेजमा को तेने फिट ऊपर उठा दिया है Five سब्क करने के बाद ने वह मिक हूं हमँती थोड़े से ब्रेक क्याना होगा क्योंकि हमारी वॉल है फो फ्रिक वorta रहे हुदए तो हम क्या करते हैं उसमें थोड़े प्रोसस में मैंने कुछ एड़ किया हुआ है तो कुछ इस तरह के से पोश्ट लग और है तो थोड़ोस हम आगे देखते हैं यह देखें एक्च्छल फोटो है है हमारी तो एक्च्छल फोटो कुछ इस तरह के से होती है जो लकड़ के ब्लॉक लगे हुए यहां पर लकड़ी के ब्लॉक हैं जैक के नीचे जिससे क्या होता हम अगर हम ब्रिक को इसलिए ने दखते हैं क्योंकि ब्रिक क्या होती है क्रस हो जाती है यानि टूट जाती है लकड़ी के ब्लॉक जो होते हैं यह असानी से रुके रहते हैं स्टैबल रहते हैं और यह क्रस नहीं होते इनके स्टेंट अच्छे होती है तो इसमें भी अगर ब्लॉक को यूज किया जाता है तो भी अच्छे क्वालिटी का ब्रीक होने तरी है और आगे देखते हैं हम इस वीडियो में तो दोस्तो मैंने और कुछ थोड़ा सा इसमें एड़ किया देखें यह अंसाइट पर लिफ्ट किया जा रहा है तो इस तरी के से और हम आगे देखते हैं तो और हां दोस्तों स्लैब को लिफ्ट इसलिए भी किया जाता है जिससे कि हमारे जो कंस्ट्रक्शन वर्क है वह थोड़ा सा फास्ट के जा सके फास्ट का मतलब यह हो गया कि हम स्लैब को नीचे कास्ट करते हैं ग्रांड लेवल पर और उसको जैक की साहता से उपर उठाते च काफी कि मौडर्न टेक्निक आ चुकी है जो है डोलिक जैक किसा इता से हम क्या गरते हैं कि सलैब को एक के उपर एक ऐसे है जैक किसा आइता से उपर बनाते चले जाते हैं जिससे हमारे कंस्ट्रक्शन बहुत पास्ट होता जाता है कि दोस्तों कुछ और आई दी एक्जामपल मैंने इसमें एक्जामपल के लिए दिखाए है यह देखे कुछ इस तरह के का में यह प्रोसेस है यहां पर फर्स्ट वाले में जैक लगा हुआ हुआ है जैक लगाने को जब स्लैब को उठा दिया आता है तो यह पोस्ट लगा जाते हैं एक मैंने छोटा सा वीडियो पी इसमें बनाया हुआ है वह मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कि देखिया दूस्तो मैं एक चोटा से वीडियो बनाया जिसमें कि आपको दिखा देता हूं इस वीडियो में मैंने बनाया था तो ये ओं साइट पर मैंने देखा था यहां पर ये रेखिए साइड में पोंच लगए हुए और यहां यहां पर कुछ प्रिक्स को भी सपोर्ट देने के लिए रखा हुआ है यहां पर आप देख रहेंगे कि स्लैब को कितना उचाल लगए का लगए इसमें पांच फिट ऊपर उठाए गाया स्लैब को क्योंकि इसमें जो रोड का लेवल हो थोड़ा सा अप हो गया था तो स्लैब के जो हाइट ऐरो कुछ कम हो गई थी रोड के अक्रॕि तो इसलिए इन्होंने क्या क्या है लेंटर को थोड़ा सा आ स्लैब कहे सकते हैं लोकाल लंगे एलेंटर बोलते हैं तो इसलिए मैंने भी यहां पर आपके लिए लेंटर करी उल्टिया तो यहां पर देख सकते हैं आप स्लैब को किस तरीके से उपर उठा हुआ है और इस वीडियो को आगे देखिया यह देखिए इधर से काफी बड़ा लेंटर स्लैब